नमस्कार दोस्तों, वैसे तो मैं कोई बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल वीडियोस नहीं बनाता हूं, लेकिन प्रेजेंट में जो भी कुछ Indian polity के अंदर हो रहा है, चल रहा है, उसको थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहता हूं। ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि आप देखिए देश में कोई भी बड़ा डिसीजन होता है, चाहे इकोनॉमिक डिसीजन हो, सोशल से रिलेटेड कोई डिसीजन हो, उसका कहीं ना कहीं आपको कॉन्टेक्स्ट पॉलिटिक्स के साथ जुड़ता हुआ देखने को मिलेगा। और कौन सी पार्टी पावर में आती है, जाती है, उसका उसका भी एक डिसीजन जो है वो आपको पॉलिटिक्स से रिलेटेड देखने को मिलता है। तो अभी क्या हो रहा है कि यहां पर लगातार सवाल उठ रहे थे ऑपोजिशन को लेकर कि क्या हमारे देश में कोई स्ट्रांग ऑपोजिशन नहीं है जो कि डायरेक्टली रूलिंग पार्टी को चैलेंज कर सके। देखो यहां पर आपको समझना है कि मैं चुनाव के पर्सपेक्टिव से बात नहीं कर रहा हूं, चुनाव होंगे, कोई जीतेगा हारेगा, वो एक अलग मामला है पूरा, लेकिन हमारे देश में या फिर किसी भी डेमोक्रेसी में एक स्ट्रांग ऑपोजिशन होना चाहिए जो कि शायद आपको एब्सेंट देखने को मिल रहा होगा। और इसी को देखते हुए यहां पर आप देखिए जो ममता बनर्जी हैं वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर, उनका अभी बयान आया है कि there is no UPA now. क्योंकि अभी तक यूजुअली क्या होता था कि दो ही पार्टीज ऐसा माना जाता था कि चाहे बीजेपी हो गया, कांग्रेस हो गया, ये एक बड़ी दो पार्टीज हैं जो कि देश को लीड कर सकती हैं। लेकिन अब यहां पर एक ऑल्टरनेटिव की बात कही जा रही है, तो वो है क्या? यहां पर हम UPA का फॉल क्या देख रहे हैं, मतलब rise & fall कब से इसका स्टार्ट हुआ, फॉल किस तरह से हुआ, ममता बनर्जी कैसे इसको चैलेंज कर रही हैं, वो सारी चीजें मैं आपको प्रॉपर पर्सपेक्टिव से रख कर दूंगा। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले अगर आप UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर study I Q dot com visit कर सकते हैं, वहां से सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। और अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो यहां पर इंस्टा पेज पर आप जा सकते हैं, वहां पर सारी चीजें आपको मिल जाएंगी। तो चलिए सबसे पहले हम देखेंगे कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है यहां पर देश में, जिसकी वजह से हमें इस टॉपिक के बारे में डिस्कस करना पड़ गया है। बेसिकली क्या हुआ है कि जो वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर हैं और जो तृणमूल कांग्रेस की लीडर हैं ममता बनर्जी जी, वो तीन दिन के विजिट पर गई हैं मुंबई के अंदर, और मुंबई में उन्होंने यहां पर मुलाकात की है बाकी लीडर्स के साथ, और उसमें यहां पर दो पॉलिटिकल सिग्निफिकेंट स्टेटमेंट उनके द्वारा दिया गया है। सबसे पहला स्टेटमेंट उनके द्वारा यह दिया गया कि अगर सभी रीजनल पार्टीज एक साथ आ जाएं तो वो बीजेपी को डिफीट कर सकती हैं। और जो दूसरा स्टेटमेंट है वो उन्होंने शरद पवार के साथ जो मीटिंग हुआ, एनसीपी के चीफ हैं आपको पता होगा शरद पवार, उनके साथ जो मीटिंग हुआ था उसके बाद उनका यह बयान आया कि what is UPA, there is no UPA. मतलब जो United Progressive Alliance है जिसको लीड किया जाता है कांग्रेस के द्वारा, जैसे अभी के समय में आप देखिए तो एनडीए हो गया, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, तो एनडीए है, अटल बिहारी वाजपेयी जी के समय भी एनडीए आपको देखने को मिला था। तो ये जो एनडीए है वो बीजेपी लीड करती है और जो UPA है उसको कांग्रेस लीड करती है। लेकिन ममता बनर्जी का कहना है कि UPA तो है ही नहीं, UPA पूरी तरह से खत्म है। तो वो कहना क्या चाहती हैं, क्योंकि खुद ममता बनर्जी पहले UPA की पार्ट थी। मैं आपको आगे बताऊंगा, पूरा एक टाइमलाइन बताऊंगा किस तरह से UPA का राइज हुआ फिर फॉल हुआ, लेकिन वो पहले UPA का पार्ट थी। लेकिन अब जिस तरह के उनके बयान आया उसमें कहीं ना कहीं वो स्ट्रेस कर रही हैं कि कांग्रेस इस समय पोजीशन में नहीं है कि वो बीजेपी को चैलेंज कर सके, और इसीलिए एक ऑल्टरनेटिव रीजनल फोर्सेस की आवश्यकता है ताकि वो यहां पर बीजेपी को चैलेंज कर पाएगी। और इस तरह से आप कह सकते हो कि वो ये सजेस्ट करना चाहती हैं कि एक नया ग्रुप बनाया जाए और उस ग्रुप के अंदर जो कांग्रेस है, ऐसा नहीं है कि कांग्रेस ऑटोमेटिक, ऑटोमेटिकली उसका लीडर हो जाएगी, क्योंकि प्रेजेंट में कांग्रेस एक यही सोचती है कि अगर देश के अंदर ऑल्टरनेटिव तैयार होता है तो उसका जो लीडर होगा वो कांग्रेस पार्टी से होगा, क्योंकि कांग्रेस, अ, बीजेपी के बाद सबसे बड़ी पार्टी है। लेकिन दूसरी तरफ ममता बनर्जी का जो बयान आया है उसमें ये हमें, हमें अलग चीज देखने को मिल रही है। लेकिन यहां पर जो शरद पवार हैं, एनसीपी के चीफ हैं, वो थोड़ा सा कॉशियस थे अपने स्टेटमेंट के अंदर। उन्होंने यहां पर डायरेक्टली कोई हमला नहीं किया कांग्रेस के ऊपर, लेकिन ये कहा हम यहां पर एक ऑल्टरनेटिव लाने के लिए तैयार हैं और उस ऑल्टरनेटिव के अंदर, उस ग्रुप के अंदर जो भी शामिल होना चाहता है हो सकता है, मतलब कि कांग्रेस शामिल होना चाहती है हो सकती है, जो भी पार्टी शामिल होना चाहती है हो सकती है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं होगा कि उसका जो लीडर होगा नए ग्रुप का वो कांग्रेस से होगा, ये इसका मतलब नहीं है। तो अब हम थोड़ा सा UPA के बारे में थोड़ा सा और अच्छे से जानेंगे, इसका जन्म कैसे होता है। देखो, UPA United Progressive Alliance 2004 में आपको याद होगा अटल बिहारी वाजपेयी ने यहां पर जो इलेक्शन था उसको पहले ही बुला लिया था। उनको कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस था कि जो एनडीए है वो वापस जीत कर आएगी, लेकिन 2004 में यहां पर सेटबैक हुआ। अटल बिहारी वाजपेयी की जो पार्टी है एनडीए, एक प्रकार से बीजेपी जो है उसको काफी कम सीट आती है, 138 सीट आती है और उससे 7 और ज्यादा सीट मिल जाता है कांग्रेस को। तो कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी इमर्ज होती है 2004 में। लेकिन 2004 में क्या था कि उस समय एक प्रकार से सेक्युलर ऑपोजिशन की बात कही जा रही थी। बहुत सारे जो रीजनल पार्टीज थे वो किसी प्रकार से बीजेपी को बाहर रखना चाहते थे, तो बाकी के जितने पार्टीज हैं, ज्यादातर जो रीजनल पार्टीज हैं, उन्होंने अपना समर्थन दे दिया था कांग्रेस को। और इसीलिए जो 282 हम मैजिक नंबर कहते हैं, लोकसभा के अंदर इतना नंबर आपको चाहिए, तो वो बेसिकली कांग्रेस को बाहर के जो बाकी के पार्टीज हैं उनसे मिल गया था। जैसे कि उस समय की जो सीपीएम के लीडर हैं, veteran communist leader Harkishan Singh Surjeet, उनका एक बहुत बड़ा रोल था इसके अंदर, और उन्होंने और कांग्रेस ने मिलकर कई सारे जो पार्टीज हैं उसको एक साथ लाए थे। आप सभी के नाम देख सकते हो, आरजेडी, डीएमके, एनसीपी, पीएमके, टीआरएस, बहुत सारे पार्टीज एक साथ अलाइन की थी। इसके अलावा चार लेफ्ट पार्टीज, चाहे सीपीएम हो गया, सीपीआई, आरएसपी और फॉरवर्ड ब्लॉक, ये कम्युनिस्ट पार्टीज हैं, लेफ्ट पार्टीज हैं बेसिकली आप कह सकते हो, जिन्होंने बाहर से समर्थन दिया था। मतलब वो सरकार के अंदर नहीं थे, लेकिन जब भी लोकसभा के अंदर, राज्यसभा के अंदर वोटिंग होती थी तो वो अपना समर्थन देते थे UPA को, एक प्रकार से कह सकते हैं। और उन्होंने समर्थन किस बेसिस पर दिया, क्योंकि मई 2004 में यहां पर एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम लाया गया था UPA के द्वारा, और उसी के तहत, मतलब कॉमन मिनिमम प्रोग्राम का मतलब है कि कुछ ऐसी चीजें हैं जिसको इंप्लीमेंट किया जाएगा, और इसीलिए लेफ्ट पार्टीज ने उस यहां पर अपना समर्थन दे दिया। और मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं, ये जो नाम है United Progressive Alliance, ये नाम सभी के लिए सहमति नहीं हो पा रहा था। पहले ज्यादातर नाम बोला जा रहा था कि यूनाइटेड सेक्युलर अलायंस लाया जाए या फिर प्रोग्रेसिव सेक्युलर अलायंस लाया जाए, लेकिन जो डीएमके के लीडर हैं, आपको पता है साउथ के अंदर तमिल में जो पार्टीज हैं, डीएमके हो गया, वो एथिस्ट माने जाते हैं, करुणानिधि एथिस्ट, मतलब भगवान को नहीं मानते। तो उनका इसको लेकर ये जो वर्ड है ना सेक्युलर लेकर आना, उनका ये ऑब्जेक्शन था कि सेकुलर ना लाया जाए, और इसीलिए क्योंकि वो वेटरन लीडर थे, फाइनली डिसाइड किया गया कि United Progressive Alliance ये नाम यहां पर रखा जाएगा। और इसी को देखते हुए आप देख सकते हो 2004 में ट्वेंटी सेकेंड ऑफ मे मनमोहन सिंह जी को प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाता है इस पूरे UPA गवर्नमेंट का। तो एक तो ये हो गया। उसके बाद सेटबैक कैसे होने लगा, देखिए सबसे पहला सेटबैक तब हुआ 2006 में टीआरएस, टीआरएस आपको पता होगा केसीआर की जो पार्टी है तेलंगाना के अंदर, पहले वो आंध्र प्रदेश था, तो वो लगातार डिमांड कर रहे थे अलग से तेलंगाना स्टेट की। तो वो जब डिमांड पूरा नहीं हुआ तो 2006 में उन्होंने UPA को छोड़ दिया। आगे चलकर 2007 में तमिलनाडु के अंदर एक पार्टी है एमडीएमके और उसके लीडर हैं वाइको, उन्होंने भी यहां पर UPA को छोड़ दिया क्योंकि उनका कहना था कि जो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम लाया गया था वो पूरा नहीं किया गया है। और सबसे बड़ा सेटबैक मैं कह सकता हूं UPA को तब आया था 2008 में, आपको याद होगा इंडिया यूएस न्यूक्लियर डील को लेकर जो मनमोहन सिंह जी हैं वो लगातार कोशिश कर रहे थे कि ये जो न्यूक्लियर डील है वो किसी प्रकार से होना चाहिए, लेकिन जो लेफ्ट पार्टीज थी वो पूरी तरह से इसके अगेंस्ट थी। और फाइनली जो चार लेफ्ट पार्टीज मैंने आपको बताया था ना जिन्होंने बाहर से समर्थन किया था, उन्होंने यहां पर UPA को छोड़ दिया, समर्थन अपना हटा लिया। और इसको देखते हुए क्या हुआ कि जो UPA की सरकार है वो माइनॉरिटी में आ गई थी और एक प्रकार से ऐसा लग रहा था कि कहीं सरकार गिर ना जाए इंडिया यूएस न्यूक्लियर डील को लेकर, लेकिन उसके बावजूद भी मनमोहन सिंह उसके ऊपर आगे बढ़े। लेकिन सरप्राइजिंगली यहां पर क्या हुआ था कि जो समाजवादी पार्टी है जिसको लीड किया जा रहा था मुलायम सिंह यादव जी के द्वारा, उन्होंने अपना समर्थन दे दिया। अब ये इतना बड़ा शॉकिंग इसलिए था क्योंकि 2004 में जब UPA बनाया जा रहा था तब मनमोहन जब जब मुलायम सिंह यादव की जो पार्टी है समाजवादी पार्टी, उनको यहां पर UPA के अंदर शामिल नहीं किया गया, मतलब एक प्रकार से ह्यूमिलिएट किया गया था मुलायम सिंह यादव को, उसके अंदर शामिल नहीं किया गया UPA के अंदर। लेकिन उसके बावजूद भी 2008 में जब जब वोटिंग हो रहा था इंडिया यूएस न्यूक्लियर डील को लेकर, तब उन्होंने अपना समर्थन दे दिया और UPA की सरकार बच गई थी। उसके बाद आपको याद होगा UPA टू आता है 2009 में, वापस से इलेक्शन होते हैं और उस समय अगर आप कांग्रेस का नंबर देखोगे बहुत ही अच्छा आया था, मतलब कि 145 से बढ़कर उनका हो गया था लोकसभा में सीट 206 सीट आ गया था। और इस बार, इस बार जो कांग्रेस है वो काफी कंफर्टेबल पोजीशन पर थी। लेकिन प्रॉब्लम क्या था UPA टू के अंदर कि बहुत सारी जो पार्टीज पहले समर्थन दे रही थी UPA वन में, उन्होंने अपना समर्थन वापस ले लिया था। और यहां पर फिर तृणमूल कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस एनसी, आपको याद, आपको पता होगा जम्मू कश्मीर की जो पार्टी है, उन्होंने अपना समर्थन दिया। ममता बनर्जी को रेलवे पोर्टफोलियो यहां पर दिया गया था। तो यहां पर आपको समझना है कि UPA टू में क्या होता है कि कांग्रेस के पास सीट तो ज्यादा आ जाती हैं लेकिन अलाइज उनके पास नहीं रहते हैं। सिर्फ पांच ऐसी पार्टीज थी जिन्होंने यहां पर स्वॉर्न इन किया था कांग्रेस के साथ 2009 में। फिर यहां पर क्या होता है कि कांग्रेस ने जो लालू यादव की पार्टी है आरजेडी, उनको इनवाइट नहीं किया था, लेकिन उसके बावजूद भी जो लालू प्रसाद यादव हैं आरजेडी के, उन्होंने यहाँ पर अपना समर्थन दे दिया। इसके अलावा समाजवादी पार्टी और जो बीएसपी है, मायावती जी की पार्टी, उन्होंने यहाँ पर कांग्रेस को समर्थन दिया था। लेकिन आगे चलकर फिर देखिए क्या होता है, 2010 में लालू प्रसाद यादव हट जाते हैं, UPA से अलग हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि वुमेन रिजर्वेशन बिल लाया जा रहा था, उसको लेकर उन्होंने प्रोटेस्ट किया। फिर ममता बनर्जी जो हैं वो पूरे UPA को एक प्रकार से डिक्टेट कर रही थी। और आपको याद होगा ये एपिसोड 2012 में क्या होता है कि दिनेश त्रिवेदी जो कि तृणमूल कांग्रेस से, ममता बनर्जी की पार्टी से बिलोंग करते थे, वो रेलवे मिनिस्टर उस समय थे, क्योंकि ममता बनर्जी फिर क्या था कि वेस्ट बंगाल चली गई थी चीफ मिनिस्टर के पद पर। तो यहां पर जो दिनेश त्रिवेदी हैं उन, वो रेलवे मिनिस्टर थे और उन्होंने अनाउंस कर दिया कि पैसेंजर फेयर जो है वो हाई किया जाएगा, बढ़ाया जाएगा। लेकिन इसको लेकर यहां पर जो ममता बनर्जी हैं वो खुश नहीं थी और फाइनली कांग्रेस को ये वाला जो निर्णय था पैसेंजर फेयर बढ़ाने का, उसको वापस लेना पड़ गया था। और उसी साल फाइनली क्या होता है कि तृणमूल कांग्रेस और डीएमके दोनों UPA टू से क्विट कर जाते हैं, वो अलग हो जाते हैं। और फिर क्या होता है, 2014 का इलेक्शन आता है और उसके बाद तो आपको पता ही है कि UPA जो है वो काफी हद तक डेसिमेट हो जाती है, उसका वजूद काफी कम हो जाता है। जैसे कि 2014 के इलेक्शन में कांग्रेस का आज तक का सबसे लोएस्ट एवर टैली आया था, दैट इज 44 सीट्स। तो ये इतना कम सीट आने के बावजूद भी जो ग्रुपिंग था ना UPA की हम बात कर रहे थे, वो एक प्रकार से UPA कहा तो जाता था, लेकिन टेक्निकली अगर आप देखोगे तो UPA एक प्रकार से खत्म ही हो गया था, क्योंकि बहुत ज्यादा उनके बीच में आपस में मीटिंग होना और कुछ ऐसा दिख नहीं रहा था। तो जब यहां पर ममता बनर्जी आज के डेट में कहती हैं कि देर इज नो UPA, तो एक प्रकार से वो सही बात है, क्योंकि UPA का वजूद अगर आप 2014 के बाद से देखोगे तो कहीं पर भी देखने को नहीं मिलता है। और इसीलिए कई बार कांग्रेस लीडर्स भी जो है वो UPA नाम से नहीं बुलाते हैं, वो कहते हैं लाइक माइंडेड पार्टीज, इस तरह का नाम यहां पर दिया जाता है। और कांग्रेस का रिलेशन ज्यादातर ऑपोजिशन जो पार्टीज है उनके साथ खराब हुआ है, चाहे चाहे शरद पवार की पार्टी हो, ममता बनर्जी की पार्टी हो। सिर्फ अगर आप डीएन, डीएमके, एनसीपी, जेएमएम को छोड़ दें तो बाकी सबके साथ रिलेशन कांग्रेस का कहीं ना कहीं खराब देखने को मिलेगा। और फिर आगे चलकर 2019 में वापस से यहां पर जो बीजेपी है वो जीत कर आती है और यहां पर कांग्रेस फिर से, फिर से आप कह सकते हैं आ, काफी कम सीट, आई थिंक शायद 52 सीट्स के आसपास उनका आया था। और पिछले सात साल में आप देखोगे तो कांग्रेस के जितने भी बड़े-बड़े सीनियर लीडर्स हैं वो पार्टी छोड़कर जा चुके हैं और एक डिफीट के बाद अनदर डिफीट अलग-अलग राज्यों में आपको देखने को मिलेगा। इनफैक्ट जो इंटरनल डिसेंट है पार्टी के अंदर वो भी देखने को मिल रहा है, जिसमें सबसे बड़ा क्वेश्चन है वो है लीडरशिप क्राइसिस का, कि कांग्रेस के अंदर कौन लीड करेगा। कभी यहां पर जो Sonia gandhi जी हैं वो यहां पर लीडर बन जाती हैं, कभी rahul gandhi जी, किसी को शायद समझ नहीं आ रहा है। इसी की वजह से आप देखोगे ना तो आज के डेट में यहां पर जो बाकी के पार्टीज हैं वो एकजुटता दिखा रहे हैं। तो फाइनली यहां पर अब क्या है कि चैलेंज दिया जा रहा है ममता बनर्जी जी के द्वारा। तो जिस प्रकार से ममता बनर्जी का जो स्टेचर है वो बढ़ा है, स्पेशली आपको पता होगा रिसेंटली वेस्ट बंगाल में जो चुनाव हुए थे उन्होंने हराया बीजेपी को। तो ये सारी चीजें अगर आप देखोगे तो ममता बनर्जी का जो स्टेचर है वो काफी हद तक बढ़ा है और वो कांग्रेस के बाकी के जो अलाइज हैं उनके साथ यहां पर अपना हाथ बढ़ाना चाहती हैं। इनफैक्ट नॉर्थ ईस्ट के अंदर कई जगह आपने देखा होगा कि कांग्रेस के जितने लीडर्स हैं वो टीएमसी के अंदर शामिल हो रहे हैं। इनफैक्ट गोवा के अंदर जो काफी बड़ी जो पार्टी है, मतलब कि उसके कांग्रेस के कई सारे लीडर्स जो हैं वो टीएमसी के अंदर आ गए। तो ये सारी चीजें की वजह से जो कांग्रेस है वो भी फ्रस्ट्रेट हो रही है कि ममता बनर्जी उनके लीडर्स को अपने अंडर में ले रही हैं। और अब यहां पर ममता बनर्जी का जो बयान आया कि देर इज नो UPA, वो एक प्रकार से दिखाना चाहती हैं कि हम एक नया ग्रुप बना रहे हैं जिसमें कांग्रेस ऑटोमेटिक लीडर नहीं होगा। और पवार और जो शरद पवार और ममता बनर्जी की जो मीटिंग हुई है उसमें यह दिख रहा है कि वो अब यहां पर एक नया जो ग्रुप है वो बनाकर रहेंगे। और सोर्सेस से कई बार खबर आ रही थी कि एनसीपी के जो लीडर हैं पवार, वो इंपेशेंट होते जा रहे हैं क्योंकि कांग्रेस अपना लीडरशिप नहीं दिखा पा रही है और बीजेपी जो है वो लगातार अलग-अलग चुनाव जीतते जा रही है। तो ये सारी जो चीजें मैंने अभी आपको यहां पर बताया वो उससे आपको समझ में आता है कि देश के अंदर जो पॉलिटिकल माहौल है उसमें एक काफी बड़ा आपको टर्न देखने को मिलेगा, एक बदलाव देखने को मिलेगा जो कि आगे आने वाले समय में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है भारत को आगे बढ़ाने के लिए। देखते हैं आगे क्या होता है, बट आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से आपको बहुत सारी जानकारी, एक पर्सपेक्टिव सुन देखने को मिला होगा रिगार्डिंग जो भी इस समय देश के अंदर चल रहा है। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम देश की बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो अलग-अलग यहाँ पर आपको पता होगा राज्यों के बीच में आ, कुछ मतभेद देखने को मिलता है, बॉर्डर डिस्प्यूट देखने को मिलते हैं। वैसा ही एक बॉर्डर डिस्प्यूट है महाराष्ट्र और कर्नाटका को लेकर। इससे रिलेटेड यहाँ पर दो स्टेटमेंट मैंने डाला है, बेलगाम से रिलेटेड है। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.